जैसा कि आप जानते हैं कि एम एस एक्सेल में किसी भी नंबर को टेक्स्ट में कन्वर्ट करने के लिए कोई भी फ़ंक्शन अवेलेबल नहीं है, लेकिन हम इसको VBA के थ्रू क्रिएट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि VBA के थ्रू आप ऐसा फ़ंक्शन कैसे क्रिएट कर सकते हैं जिससे आप किसी भी नंबर को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर पाएँ। अगर आप इसे समझना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और इस वीडियो का फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। तो आइए समझते हैं कि VBA के थ्रू किसी भी नंबर को टेक्स्ट में कैसे कन्वर्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि एम एस एक्सेल में VBA को यूज़ करने के लिए हमें डेवलपर टैब में जाना होता है और यहाँ पे विजुअल बेसिक्स का एक ऑप्शन रहता है, हमें इसे सेलेक्ट करना होता है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह की एक स्क्रीन आपके सामने आएगी। यहाँ पे आपको इंसर्ट में जाके एक मॉड्यूल इंसर्ट करना है और यहाँ पर अब आपको ये कोड लिखना है, क्योंकि कोड बहुत बड़ा है। अगर मैं लिख के पूरा कोड यहाँ पे आपको दिखाता हूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं पहले कोड को लिख लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। बेसिकली एम एस एक्सेल में हम VBA के थ्रू अगर हम कोई फ़ंक्शन क्रिएट करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले यहाँ पे फ़ंक्शन लिखना होता है और प्रोसेस को ऑटोमेट करना होता है तो वहाँ पे सब लिखना होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे फ़ंक्शन लिखा है, देन नम अंडरस्कोर टेक्स्ट, इस तरीके से इस कोड को लिखा है। तो ये पूरा कोड है। मैं इस कोड को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप कोड को यहाँ पेस्ट करके वीवी की स्क्रीन को क्लोज कर सकते हैं। देन जहाँ पे भी आपको नंबर से टेक्स्ट में चाहिए वहाँ पे आपको लिखना है इज इक्वल टू, और जो फ़ंक्शन हमने वहाँ पे क्रिएट किया था वो था N U M underscore text, जो आपको यहाँ पे अभी दिखाई दे रहा है। जब आप इसको सेलेक्ट करके और जिस नंबर को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करके ब्रैकेट को क्लोज करके एंटर प्रेस करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे जो भी नंबर आपने यहाँ पे लिखा हुआ है वो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। और जहाँ तक आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ तक इसको ड्रैग कर सकते हैं या फिर अलग-अलग सेल में इसको लगा सकते हैं। आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, जो भी नंबर आप यहाँ पे लिखेंगे उसको ये टेक्स्ट में कन्वर्ट करेगा। जैसे सपोज मैं इसको 10 कर दूं तो आप यहाँ देख रहे हैं यहाँ पे 10 हो जाता है। या फिर मैं किसी भी नंबर को चेंज करके आप जो भी नंबर यहाँ लिखेंगे उस नंबर को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देगा। और यहाँ पर इस चीज का ध्यान रखें कि जब भी आप इस तरह से VBA के थ्रू कोई फ़ंक्शन एम एस एक्सेल में क्रिएट कर रहे हैं तो आपकी फाइल माइक्रो इनेबल वर्कबुक में सेव होनी चाहिए। उसके लिए आपको क्या करना है, फाइल में जाके सेव एज, देन आप इसको जहां पे भी सेव करना चाहते हैं और जिस नाम से भी सेव करना चाहते हैं वो सेलेक्ट करने के बाद सेव एज टाइप के अंदर Excel micro enable workbook option को सेलेक्ट करना है, जिसमें एक्सटेंशन होगी dot X L S M. जब आप इसके साथ इसको सेव करेंगे तो फिर जो कोड अभी तक आपने यहाँ पे लिखा हुआ है उसको आप फ्यूचर में भी यूज कर पाएंगे, अदरवाइज आप इसको फ्यूचर में यूज नहीं कर सकते हैं। तो बेसिकली इस तरीके से आप एम एस एक्सेल में फ़ंक्शन क्रिएट करके किसी भी नंबर को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं।
आज की इस वीडियो का फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। अगर आज की ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट करें सो दैट जब भी मैं अपने इस चैनल पर न्यू वीडियो डालूं, उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और मैं मिलता हूं ऐसी ही किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में।